टू की तरफ बढ़ते हुए बात कश्मीर की होगी, क्योंकि सबका साथ सबका विकास में देखिए ये जो सौ अंक है ये टीम बीजेपी ने दिया है, टीम विपक्ष शून्य अंक और टीम पब्लिक पचास अंक देते हुए आज प्रधानमंत्री मोदी के सबका साथ सबका विकास के मुद्दे पर। और अब अगला राउंड शुरू करते हैं जो कि कश्मीर पर है, और कश्मीर पर जो प्रधानमंत्री ने कहा है वो आपको जल्दी से सुना देते हैं। लेकिन मैं अब ये रिक्वेस्ट आप सबसे करूंगी, छोटा छोटा बोलिए सर, क्योंकि चार हिस्सों में हमने बांटा, अर्थव्यवस्था पर भी आएंगे। कश्मीर, ना गोली ना गाली, इंसानियत, कश्मीरियत, जमहूरियत, जिक्र पीएम ने किया, सुनिए।
हमारे देश की सेना कहीं पर भी प्राकृतिक आपदा हो पहुंच जाती है। संकट से घिरे मानव को रक्षा के लिए हमारी सेना करुणा, माया, ममता के साथ पहुंच जाती है। लेकिन वही सेना जब संकल्प लेकर के चल पड़ती है तो सर्जिकल स्ट्राइक करके दुश्मनों के दांत खट्टे करके के आ जाती है। जम्मू और कश्मीर, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने हमें रास्ता दिखाया है और वही रास्ता सही है, उसी रास्ते पर हम चलना चाहते हैं। वाजपेयी जी ने कहा था, इंसानियत, जमहूरियत और कश्मीरियत, इन तीन मूल्य मुद्दों को लेकर के हम कश्मीर के विकास के लिए, चाहे लद्दाख हो, चाहे जम्मू हो या श्रीनगर वैली हो, संतुलित विकास हो, समान विकास हो, वहां के सामान्य मानवी की आशा आकांक्षाओं को पूर्ण हो, इंफ्रास्ट्रक्चर को बल मिले और साथ साथ जन जन को गले लगा करके चले, इसी भाव के साथ हम आगे बढ़ना चाहते। हम गोली और गाली के रास्ते पर नहीं, गले लगा करके मेरे कश्मीर के देशभक्ति से जीने वाले लोगों के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। आए दिन नॉर्थ।
ना गोली ना गाली, जमहूरियत, इंसानियत, कश्मीरियत। पहला मौका अखिलेश प्रताप सिंह जी को।
जब आदरणीय मोदी जी चुनाव प्रचार कश्मीर में कर रहे थे तो बोलते थे ये बाप बेटी की सरकार, ये आतंकवादियों की सरकार, और उसी के साथ बाद में कश्मीर में सरकार बना ली। और इतना ही नहीं, सरकार बनाने के बाद सबसे पहला जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ तत्कालीन मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के बीच में, वहां बैठ करके पाकिस्तान को धन्यवाद दिया जा रहा है कि सर इतना शांतिपूर्ण चुनाव कराने के लिए पाकिस्तान को धन्यवाद, आतंकवादियों को धन्यवाद, लेकिन सेना की और इस देश की जरा से भी गुणगान नहीं हुआ।
घनश्याम जी,
मैं तो ये सोचता हूं
प्रधानमंत्री जी सुनते रहे। एक सेकंड पूरी बात कर लूं, हाँ एक इसके बाद दीजिएगा,
आप ही के टीममेट को दे रही हूं। यूपी को साथ,
महागठबंधन का ऐसा अपमान,
सेंटेंस सेंटेंस पूरा हो जाए।
यूपी को साथ पसंद है।
हाँ, दूसरे दूसरे सेना पे एफ I R, पत्थरबाजों से प्यार, सेना पे एफ I R Modi ji करते रहे और पत्थरबाजों से प्यार और उसमें मुकदमे वापस।
महागठबंधन का अपमान हो रहा है। ये तो छोड़ दीजिए, महागठबंधन से निकल आइए।
ये है।
ठीक,
मैं ये बोलता हूं कि ये गले लगाने का आइडिया प्रधानमंत्री को, देश के लोगों को गले लगाने का आइडिया कहां से आया? अविश्वास प्रस्ताव से तो नहीं आया। तो दूसरी बात, ये जो जो बात प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं, ये तो पी डी पी और बी जे पी की जो साझी सरकार थी उसका जो न्यूनतम कार्यक्रम था, उसका एजेंडा था ये। तो ये भारतीय जनता पार्टी इस तरीके से वो सरकार को तोड़ के भागी कि देश के गृह मंत्री को नहीं पता था कि अलायंस टूट चुका है। तो ये आज अगर प्रधानमंत्री जी लाल किले से कह रहे हैं तो वो सिर्फ एक कोरी दलील है, क्योंकि साढ़े चार साल में उस दलील को हमने जमीन पे उतरते नहीं देखा है। साढ़े चार साल में हमने देखा है कि दो साल भारतीय जनता पार्टी टीवी पर अलग भाषा में चिल्लाते रहे। आप ये बताइए, ये भाषा पिछले चार साल में आप लोगों ने संबित पात्रा जी के मुंह से, सुधांशु त्रिवेदी जी के मुंह से या देश के किसी भी मंत्री के मुंह से कब सुना है? वो हमेशा पत्थरबाजों की बात भाषा करते हैं। वो कहते हैं कि कश्मीर में मस्कुलर पॉलिसी चाहिए। ये कौन सी मस्कुलर पॉलिसी है जो लाल किले में चढ़कर बदल जाती है?
सैनिक गोली खा रहा है और आप मिठाई बांट रहे हैं सरहद पर।
अंजना जी, भाषा की बात हुई है, मैं एक फहरिस्त लेकर आया हूं और बहुत दुख के साथ ये फहरिस्त पढ़ूंगा। जब हम आतंकवादियों को मारते हैं, हम माने बी जे पी वाले नहीं, हम माने हमारी आर्मी जब आतंकवादियों को मारती है तो कोई साधारण व्यक्ति नहीं, गुलाम नबी आजाद जो कि कांग्रेस के टॉप लीडर है और राज्यसभा के सदस्य है, वो निकलकर कहती है ये आर्मी ये आर्मी तो एक आतंकवादी मारती है और बीस सिविलियन को मार देती है, ये आर्मी तो ह्यूमन राइट वायलेशन करती है। जब हम कहते हैं पाकिस्तान को लाल आंख दिखाना होगा, कश्मीर हिंदुस्तान का अभिन्न अंग है, तो इनके बड़े नेता और फॉर्मर फॉर्मर मेंबर ऑफ, मैं बीच में नहीं बोला तो रुकिए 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 रुकिए, बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में बीच में नहीं।
और नवाज की अम्मी के यहाँ पहुंच जाते हैं और खुद नवाज साहब के यहाँ खुद पहुंच जाते हैं, नवाज साहब के यहाँ, नवाज साहब के यहाँ खुद पहुंच जाते हैं।
अंजना जी, फिर मैं भी बीच में बोल सकता हूं, फिर मैं भी मैं भी बीच में बोल सकता हूं।
अरे वाह भाई वाह, दोनों।
अखिलेश जी एक एक करके सर।
जब हम कहते हैं कि कश्मीर अभिन्न अंग है, और आज मैं सेवेंटी सेकेंड इंडिपेंडेंस डे में कहता हूं, तोड़ के दिखा दो आप कि कश्मीर हमेशा हिंदुस्तान का अंग रहेगा।
ओ ओ
सैफुद्दीन सोज कहते हैं हम तो परवेज मुशर्रफ के साथ खड़े हैं, कश्मीर को इंडिपेंडेंस चाहिए।
बता कौन रहा है? जो अंग्रेजों के साथ थे वो बता रहे हैं,
और इनके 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 प्यारे चचा जान मणिशंकर अय्यर, मणिशंकर अय्यर, नहीं मणिशंकर अय्यर, मणिशंकर अय्यर जाके कश्मीर में, वहां पाकिस्तान में कहते हैं मोदी को हटाना होगा।
जो अंग्रेजों के साथ थे वो बता रहे हैं, अंग्रेजों के साथ जो थे,
वो जो एंकर था वो अवाक रह गया, पाकिस्तान हम कैसे हटाएंगे? नहीं नहीं नहीं, आप ही को हटाना होगा। ये सोचिए जरा, कांग्रेस का महासचिव जाके पाकिस्तान में कह रहा है कि मोदी सरकार को हटाना होगा।
क्योंकि नवाज शरीफ के यहाँ खुद गए थे इसलिए।
और तो और और तो और और तो और संदीप दीक्षित हमारे आर्मी के चीफ जिनको अभी आप दिखा रहे थे, वो कह रहे थे कि ये सड़क के गुंडे हैं और एक संजय निरुपम है।
रागी जी,
वो जब सर्जिकल स्ट्राइक होता है तो पानी पी पी के कहते हैं कि डी जी एम ओ झूठ बोल रहा है और सर्जिकल स्ट्राइक का आप प्रूफ दिखाइए।
रागी जी,
अरे अखिलेश जी,
रागी जी,
ओ हाँ, सुना था मैंने, मैंने सुना था जब वी के सिंह ने ट्वीट किया था, बोला था कि ये सैनिक, ये जनरल, कतली है, डकैत है, और माफी मांगनी पड़ी थी आपके नेता को।
नहीं नहीं, फिर से हो, दोबारा हो करिए। दोबारा हो करिए जरा। आप बताइए जनता जनार्दन, आप बताइए इनको माफी करनी चाहिए क्या?
वी के सिंह ने ट्वीट किया था जब मंत्री बने थे। एक प्रधानमंत्री मोदी जी, मोदी जी कह रहे हैं, एक जगह डिनर हुआ तो देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री, भूतपूर्व रक्षा रक्षा भूतपूर्व सेना अध्यक्ष को कहते हैं कि पाकिस्तान के गद्दार हैं।
इनको माफी नहीं देनी चाहिए। डिनर की याद, डिनर की याद मत दिलाइए, डिनर की याद मत दिलाइए, मैं कुछ बोल खुलासा कर दूंगा।
ये प्रधानमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी, अरे जो अंग्रेजों के साथ थे, ये देश को याद रखना है।
डिनर की याद मत दिलाइए, मैं खुलासा कर दूंगा। अंजना जी डिनर डिनर मत करिए, मैं खुलासा कर दूंगा, मैं खुलासा कर ही देता हूं।
आज पंद्रह अगस्त है, आज देश आजाद है, इसको याद रखना है कि कौन अंग्रेजों के साथ खड़े थे और कौन अंग्रेजों से लड़े थे।
चलिए, नहीं मैं खुलासा कर ही देता हूं, ना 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 ना, अब मैं खुलासा कर ही दूंगा। डिनर की याद मत दिलाइए। अच्छा अच्छा, अंग्रेज,
एक एक करके सर, सर एक एक
आपको यह याद रखना होगा,
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक
करके, एक एक करके सर प्लीज,
आपको यह याद रख
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
एक एक
पहचानना होगा कि
एक एक
करके रागी जी।
जंग आजादी की लड़ाई कौन
करके एक एक करके मैं मैं ये डिनर पे बता दूं,
अब रेटिंग का टाइम
अंग्रेजों से लड़े
मैं ये डिनर
आ रहा है, रेटिंग का टाइम
थे
पे बता दूं, डिनर
आप।
और कौन अंग्रेजों के साथ खड़े
पे बता दूं, ऐसे नहीं,
मित्रों
थे।
अखिलेश जी,
डिनर पे बता दूं, डिनर डिनर पे डिनर पे डिनर पे मेरे भाई साहब डिनर
मित्रों मित्रों
रागी जी, हाँ
पे बता दूं, डिनर पे बता दूं, सिर्फ इतना कि डिनर पे बता दूं कि डोक, डोकलाम के समय चुप,
एक एक करके,
सुनिए, डिनर पे वो एक प्रधानमंत्री बोल रहे हैं भूतपूर्व प्रधानमंत्री के लिए कि वो
अरे सुनिए, ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं, अखिलेश भाई अखिलेश भाई ऐसे
अखिलेश जी,
गद्दार हैं,
नहीं ऐसे नहीं,
प्लीज
सेना अध्यक्ष का
अखिलेश जी
बोलने तो दीजिए।
डिनर कर रहा है तो
ऐसे नहीं
अखिलेश जी, अखिलेश
प्रधानमंत्री जी कहेंगे
ऐसे नहीं ऐसे नहीं
जी, अखिलेश जी बोलने,
गद्दार हैं। यह प्रधानमंत्री जी का वक्तव्य था।
ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे,
अखिलेश जी,
और लोकसभा
अखिलेश जी बोलने दीजिए,
अखिलेश जी ऐसे नहीं
में
अखिलेश जी,
ऐसे नहीं, अखिलेश जी
लोकसभा में राज्यसभा में नेता सदन को
अखिलेश जी,
पानी पानी दीजिए, अखिलेश जी ऐसे नहीं ऐसे नहीं,
इसे वापस लेना पड़ा था।
अखिलेश जी,
आप याद करिए।
अखिलेश जी,
अखिलेश जी जरा बोलने
नहीं नहीं
चिल्लाने का
दीजिए, बोलने
सुनिए,
कंपटीशन नहीं है सर,
दीजिए, बोलने
ऐसे नहीं, चिल्लाने
चिल्लाने का
दीजिए।
अरे मैं
कंपटीशन। एक एक
अरे ऐसे नहीं
सच्चाई बता रहा हूं।
एक एक करके, एक एक
ऐसे नहीं ऐसे नहीं,
फिर
करके
अखिलेश जी रुकिए, अखिलेश
राज्यसभा
रागी जी,
जी
में क्यों नहीं स्टैंड किया?
रागी जी, रागी जी, नहीं आप
अखिलेश जी रुकिए रुकिए, अखिलेश जी रुकिए, मैं सिर्फ
राज्यसभा में स्टैंड क्यों नहीं किया?
बोलिएगा तो उनका टाइम खत्म हो जाएगा।
मैं खत्म नहीं कर रहा, मैं सिर्फ डिनर में एक लाइन, डिनर से डिनर से मुझे इतना ही याद आया कि डोकलाम के समय जब हिंदुस्तान और चाइना के बीच कुछ विषय चल रहा था, रात के अंधेरे में पूरी गांधी फैमिली डिनर करने चाउमीन चाउमीन
हाँ, जल्दी बोलिए फिर, रेटिंग का टाइम आ गया।
ओ,
रागी जी, रागी जी,
खाने गए। ये हो, हो, हो क्या होता है, ये हो, हो, हो क्या होता है, उत्तर का कुछ है नहीं, हो हो
ओ, अरे अंग्रेजों की गवाही देने वाले ये, अंग्रेजों की गवाही देने वाले ये कांग्रेस को बताएंगे।
रागी जी,
मित्रों मित्रों
ये आप नौजवानों को देखना है कि
अखिलेश जी,
मित्रों मित्रों प्लीज
कौन अंग्रेजों के साथ
अखिलेश जी,
प्लीज प्लीज, ये उल देखिए, ये ये
लड़े थे और कौन अंग्रेजों से के साथ खड़े थे।
रागी जी की बारी।
ये मुझे पता है कि अखिलेश जी हमेशा अंग्रेज अंग्रेजों के साथ बेतुकी राग लेकर के अलग बढ़ा जाते हैं।
ओ बेतुकी है, बेतुकी है, सुन लो भैया, मित्रों, भाइयों बहनों।
बहरहाल बहरहाल मित्रों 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 जो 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 कश्मीर है, कश्मीर के अंदर आतंकवाद कहां पर है? सिर्फ घाटी के अंदर आतंकवाद है, और घाटी में भी मात्र छह जिले हैं वहां पर आतंकवाद है। और जो आतंकवाद की जो प्रकृति है वहां पर वो पूरा का पूरा जिहादी प्रकृति हो गया है, क्योंकि सला क्योंकि जो जो इस्लाम का स्वरूप है, जो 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 सलाफुद्दीन इस्लाम है, उसका नजरिया जो है हमको घाटी में देखने को लिए मिला। गोली सिर्फ वहां चलती है, बाकी जगह पर न गोली चलती है न गाली चलती है। कश्मीर का एक ऐसा हिस्सा है जो भारत से टूट करके और पाकिस्तान की तरफ अपनी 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 जिम्मे अप, अपने अपने की लॉयलिटी पेश करता है।
जी। जी जी
सिर्फ वहीं पर सैनिक गोली चलाते हैं, बाकी और जगह कहीं नहीं।
ठीक है, आप दोनों से एक सेकेंड।
लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि कांग्रेस इन्हीं के साथ खड़ी होती है और अठारह उन्नीस सौ सत्तासी के बाद से कांग्रेस आज जो वहां पर जो डिरेलमेंट हुआ उसमें कांग्रेस का कांग्रेस का बहुत बड़ा हाथ है।
रागी जी, रागी जी, टाइम पर मुझे सख्ती करनी पड़ेगी, नहीं तो हम भटक जाएंगे। Shiv Khera ji, mister Ragi, mister Ragi, mister Ragi, Shiv Khera.
मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, एक एक करके बात करवाइए, वरना there is not a debate, ये तो चिल्लाने वाली बात है।
हाँ हाँ बिल्कुल, हर किसी को निवेदन है sir, बोले। हाँ जी, कश्मीर।
मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। देखिए ऐसा है, The Kashmir की जो पॉलिसी है, कश्मीर इंडिया का एक अंग है, बहुत महत्वपूर्ण अंग है, और उम्मीद को लेके मोदी जी को लाए थे इसी वजह से कि ये कश्मीर को सुलझाएंगे।
हाँ।
लेकिन जिस तरीके से पी डी पी के साथ इन्होंने सरकार बनाई, मेरे हिसाब से बहुत गलत डिसीजन थी। वहां पर सीधा ही प्रेसिडेंट रूल लगना चाहिए था, नंबर वन। नंबर टू, वहां पर जो जिस तरीके से हमारी फौज वर्दी में उनको पेल्टिंग करके मार दिया, ये बहुत गलत बात हुई है। उनको वहां पर जूते मार मार के गिरा दिया। This is absolutely insulting to our forces. They should have been given right to shoot, number one. And number two, हमारे जो पांच लाख कश्मीरी भाई पंडित वहां से बाहर बेघर हुए हैं, वो कहां है? क्या उनको किस, किसी ने आज तक इन पांच सालों में कोई भी रियायत मिली है उनको, कोई रिकॉग्निशन मिली है, कोई उनको कंफर्ट मिला है?
ठीक है,
कुछ भी नहीं मिला जिस वादे पर हम लोग आए थे।
ठीक है।
और ये जो आशा था आर्टिकल तीन सौ तीन सौ सत्तर हटेगा, कुछ भी नहीं हुआ इनको। बात यह है कि it is very disappointing जो हाल हुआ है। I think Kashmir में we have failed badly.
Reena ji, Reena ji, Reena ji, Rating का वक्त आ गया है, आप लोग तैयार रहिएगा, मार्क्स डिसाइड कर लीजिए।
My मैं
मुझे लगता है कमोबेश वही करेंगे आप लोग। रीना जी,
मैं सोचती हूँ एक चीज़ बहुत अच्छी हुई है कि I am very grateful कि ये साल जो हुआ है from last August to this August, we are secure, we are secure and I am grateful for that.
हम्म,
पर ये जो कश्मीर का इशू है, I think अगर आप दोनों किसी दिन यूनाइट होंगे और झगड़ेंगे नहीं, शायद you will form a solution, because you are both very important to us as citizens.
बहुत बड़ी बात कह दी है आपने।
और जब तक आप लोग ऐसे
मुझे लगता है मुझे लगता है
अंजना जी,
बात करेंगे,
कि सरहद के मुद्दे पर हर कोई चाहता है कि एक सोच कर ही आगे बढ़े।
अंजना जी, अंजना जी, अंजना जी, बस अंजना जी, अंजना जी दस सेकंड, अंजना जी दस सेकंड।
रागी जी माफ कीजिएगा, मैं दोबारा नहीं लौट सकती हूँ क्योंकि अब वक्त रेटिंग का आ गया है और इसीलिए हम शुरुआत इस बार टीम पब्लिक से करते हैं। टीम पब्लिक बताए कि कश्मीर पर प्रधानमंत्री के इस भाषण को और चार साल के कामकाज को आप कहां पर आंकते हैं, सौ में कितने marks?
I'll take your advice.
I'll take three out of
So I'll go with him.
yeah, thirty out of hundred.
कितने? तीस दे रहे हैं। टीम पब्लिक तीस मार्क्स दे रही है सौ में से इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। अखिलेश जी, शून्य से नीचे नहीं जा सकता है।
हम टीम पब्लिक के साथ हैं। अगर पब्लिक ही ऐसा मान रही है सरकार के साढ़े चार साल पूरे होने पर, तो हम टीम पब्लिक के साथ हैं।
तीस वास्तविकता के करीब आप खींच लाए अखिलेश जी को।
नहीं नहीं नहीं, अब चूंकि
हम सौ हम सौ नंबर देते हैं क्योंकि इंटेंशन कश्मीर को ठीक करने का है, और इसलिए सौ नंबर देते हैं क्योंकि मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी उस पार्टी के सदस्य है जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है।
वो ओ मुखर्जी मुखर
एक ना एक दिन इसको हम सोल्यूशन करके रहेंगे।
और आर्टिकल
ये ये
तो क्या अभी भी स्थिति वही है?
आर्टिकल आर्टिकल थर्टी फाइव ए और थ्री सेवेंटी पर कांग्रेस
मार्क्स यहां पर बोर्ड पर हम दिखाएंगे, उससे पहले आप लोग से जल्दी पूछ लें,
थ्री सेवेंटी
हमेशा विरोध करती रही है।
क्या आप लोग टीम मोदी से सहमत हैं?
का थ्री सेवेंटी में तो पार्लियामेंट में बता रहे कि नहीं वापस लेंगे।
टीम मोदी से कितने लोग सहमत हैं? देखिए कश्मीर के मुद्दे पर सिर्फ दस हाथ उठ रहे हैं और ये तीस हम दिखा रहे हैं, तीस दिखा रहे हैं। हम लगातार।